क्वेश्चन नंबर सात ए, किसी आयत का क्षेत्रफल 255 सेंटीमीटर स्क्वायर और उसकी लंबाई 17 सेंटीमीटर है तो उसकी चौड़ाई निकालिए। तो आयत का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है? 255 वर्ग सेंटीमीटर, उसकी लंबाई दिया हुआ है और क्या दिया हुआ है? लंबाई। तो देखिए लंबाई कितना दिया हुआ है, लंबाई बराबर दिया हुआ है 17 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हम लिख देंगे 17 सेंटीमीटर। अब देखिए आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है? लंबाई गुना चौड़ाई। तो लंबाई गुना चौड़ाई कितना दिया हुआ है? 255। अब देखिए लंबाई कितना है? 17 सेंटीमीटर, ठीक है। तो हमसे क्या पूछ रहा है? चौड़ाई। तो हम यहाँ पे 17 रखेंगे गुना चौड़ाई बराबर 255। तो चौड़ाई बराबर कितना हो जाएगा? चौड़ाई बराबर चौड़ाई बराबर हो जाएगा 255 भागा 17। देखिए 17 गुना में है बायां तरफ, तो दायां तरफ क्या हो जाएगा? भागा में। तो 255 बटा 17 यानी 17 से भाग देंगे 255 को तो कितना आ जाएगा? देखिए 17 से एक बार में लगाएंगे क्योंकि 25 है, तो कितना बचेगा? 17 तीन 20 और 5 25 यानी 8 बचेगा शेष, यानी घटाने पे देखिए 17 से 25 एक बार में लगेगा क्योंकि 255 में पहले 25 को लगाएंगे तो 8 इधर गया तो 85, 17 पचे कितना हो गया? 85, यानी 15 सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा। चौड़ाई बराबर 15 सेंटीमीटर। तो इस तरह से हम इसको हल कर लेंगे। बी में है किसी आयत का क्षेत्रफल 26 वर्ग सेंटीमीटर और उसकी चौड़ाई 26 मिलीमीटर है तो उसकी लंबाई निकालिए। तो कितना दिया हुआ है? आयत का क्षेत्रफल दिया हुआ है। पहले हम लिख लेते हैं आयत की चौड़ाई। आयत की चौड़ाई देखिए कितना दिया हुआ है? 26 मिलीमीटर, 26 मिलीमीटर। तो देखिए पहले हम क्या करेंगे, 26 मिलीमीटर को सेंटीमीटर में बदल लेंगे। तो एक सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होता है, तो देखिए 26 मिलीमीटर में कितना हो जाएगा? 26 बटा दस सेंटीमीटर यानी 2.6 सेंटीमीटर। 26 मिलीमीटर को हम सेंटीमीटर में बदल लेंगे तो 10 से भाग देंगे क्योंकि एक सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होता है, तो मिलीमीटर को सेंटीमीटर में बदलने के लिए 10 से भाग देना पड़ते पड़ेगा। तो हम 10 से भाग देंगे तो आ जाएगा 2.6 सेंटीमीटर। अब देखिए आयत का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है?
आयत का क्षेत्रफल बराबर दिया हुआ है 26 वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, तो आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए लंबाई गुना चौड़ाई होता है, बराबर कितना दिया हुआ है 26। अब लंबाई कितना है, माफ़ कीजिएगा चौड़ाई दिया हुआ है, लंबाई हमसे पूछ रहा है, तो चौड़ाई कितना दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे लंबाई लिख लेते हैं गुना चौड़ाई है 2.6 सेंटीमीटर में है, और देखिए सेंटीमीटर में क्षेत्रफल भी है, तो दोनों सेंटीमीटर में ही रहेगा तभी लंबाई निकलेगा, या दोनों मिलीमीटर में, यानी दोनों को एक जैसा कर देना है, जैसे या तो सेंटीमीटर में या मिलीमीटर में, यानी जो जो जिस भी चीज़ में करना चाहें मीटर में, यानी दोनों एक जैसा होना चाहिए। तो देखिए 2.6 बराबर कितना हो गया 26, तो अतः लंबाई बराबर कितना हो जाएगा, तो लंबाई बराबर हो जाएगा 26 बटा दो दशमलव छः। देखिए 26 यहाँ पे 2.6 गुना गुना है लंबाई, 2.6 के साथ लंबाई गुना में है, तो 2.6 को बाएं से दाएं तरफ भेजेंगे तो भाग में हो जाएगा। अब देखिए दशमलव हम हटाएंगे तो इसको हम लिख सकते हैं छब्बीस गुने दस बटा छब्बीस। ठीक है, दशमलव हटाए हटाएंगे तो दस आ जाएगा, दस से भाग होगा। ठीक है, तो देखिए दशमलव जो है हर में है, तो दस कहाँ आ जाएगा अंश में, अगर दशमलव अंश में रहता तो दस को हर में देते, ठीक, इसीलिए ऊपर आ जाएगा दस, गुना हो जाएगा ऊपर में दस। तो देखिए छब्बीस से छब्बीस खत्म हो गया, कितना बचा दस सेंटीमीटर, यानी आयत की लंबाई कितना आ गई दस सेंटीमीटर। तो इस तरह से हम इसको हल कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ, समान क्षेत्रफल छत्तीस वर्ग सेंटीमीटर वाले दो आयत हैं, एक की लंबाई आठ सेंटीमीटर और दूसरे की चौड़ाई दो सेंटीमीटर चार मिलीमीटर है, बताइए किस आयत का परिमाप अधिक है। तो क्वेश्चन नंबर आठ में हम लिखेंगे पहले आयत पहले आयत की लंबाई कितना दिया हुआ है, की लंबाई बराबर आठ सेंटीमीटर, पहले आयत की लंबाई आठ सेंटीमीटर। ठीक है, क्षेत्रफल कितना है पहले आयत का, तो हम देखिए लिखेंगे यहाँ पे क्षेत्रफल बराबर दिया हुआ है छत्तीस वर्ग सेंटीमीटर, तो वर्ग सेंटीमीटर को हम इस तरह लिख लेंगे। ठीक है, अब देखिए क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुना चौड़ाई बराबर दिया हुआ है छत्तीस। अब देखिए लंबाई दिया हुआ है तो लंबाई की जगह पे आठ लिख लेंगे, सेंटीमीटर है, ये भी सेंटीमीटर में है, गुना चौड़ाई बराबर छत्तीस। तो चौड़ाई बराबर कितना हो जाएगा, चौड़ाई बराबर हो जाएगा छत्तीस भागा आठ। ठीक है, तो कितना आ गया देखिए, तो आ जाएगा चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर। यानी चौड़ाई कितना आ गई पहले आयत की, चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर। अब देखिए परिमाप निकाल देंगे हम, क्योंकि पूछ रहा है कि किस आयत का परिमाप अधिक है, तो, तो पहले आयत का परिमाप भी हम निकाल ही देते हैं, क्योंकि चौड़ाई देखिए निकल चुका है, लंबाई पहले से दिया हुआ था, तो क्षेत्रफल दिया हुआ था, तो उसी से हम पहले चौड़ाई निकाल दिए हैं। अब परिमाप निकाल देंगे तो परिमाप बराबर क्या होता है, दो गुने लंबाई जोड़ चौड़ाई बराबर दो गुने लंबाई कितना है? आठ, चौड़ाई कितना आया? चार दशमलव पाँच, तो कितना आ गया देखिए? दो गुने बारह दशमलव पाँच, यानी पाँच दूनी दस। देखिए बारह दशमलव पाँच से दो गुना करेंगे तो बारह दूनी चौबीस, चौबीस एक पच्चीस हो जाएगा। तो देखिए दो दूनी चार एक पाँच और दो, यानी पच्चीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर, जिसको कि हम लिख सकते हैं पच्चीस सेंटीमीटर। ठीक है, दशमलव के बाद शून्य लिखें या ना लिखें बात बराबर है। तो कितना आ गया परिमाप, पहले आयत की देखिए लंबाई दिया हुआ था, क्षेत्रफल दिया हुआ था, तो पहले चौड़ाई निकाल लेंगे, उसके बाद परिमाप निकाल लेंगे, तो कितना आ गया पच्चीस सेंटीमीटर। अब लिखेंगे यहाँ पे दूसरे दूसरे आयत क्या दिया हुआ है, दूसरे आयत की चौड़ाई, चौड़ाई बराबर कितना होगा, कितना दिया हुआ है दो सेंटीमीटर चार मिलीमीटर। तो इसको देखिए सेंटीमीटर में ही बदल लेते हैं, तो कितना हो जाएगा दो सेंटीमीटर जोड़ चार मिलीमीटर को सेंटीमीटर में बदलेंगे तो दस से भाग देना होगा। ठीक है, यानी चार बटा दस सेंटीमीटर हो जाएगा। तो देखिए कितना आ जाएगा, तो ये हो गया शून्य, यानी दो प्लस ये हो गया कितना शून्य दशमलव चार सेंटीमीटर। देखिए दोनों सेंटीमीटर में हो चुका है, दस से भाग देने पे शून्य दशमलव चार हो जाएगा, यानी इसको जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, दो दशमलव चार सेंटीमीटर, यानी दो सेंटीमीटर चार मिलीमीटर कितना आ जाएगा, दो दशमलव चार सेंटीमीटर। तो आयत की चौड़ाई दिया हुआ था तो इसको हम पहले बदल लिए हैं, ठीक है, सेंटीमीटर में। अब देखिए क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है दूसरे आयत की, तो क्षेत्रफल बराबर है, अब कह रहा है कि समान क्षेत्रफल छत्तीस वर्ग सेंटीमीटर वाले दो आयत आयत हैं, यानी दोनों का क्षेत्रफल बराबर है, तो यहाँ पे बस लिख देंगे छत्तीस वर्ग सेंटीमीटर को हम इस तरह लिख देंगे, ठीक है। अब क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई बराबर कितना दिया हुआ है, छत्तीस, ठीक है। अब देखिए चौड़ाई यहाँ पे दिया हुआ है दूसरे आयत का, तो लंबाई निकालना है तो हम लिखेंगे लंबाई गुना चौड़ाई कितना है, दो दशमलव चार सेंटीमीटर बराबर छत्तीस। तो अतः लंबाई बराबर कितना आ जाएगा दूसरे आयत का, छत्तीस भागा दो दशमलव चार, तो कितना आ जाएगा देखिए छत्तीस बटा चौबीस गुना दस। अब देखिए दशमलव हटाएंगे तो दस से गुना हो जाएगा अंश में, तो बारह से बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, दो से देखिए दस कट जाएगा, दो पच्चीस दस, कितना आ गया देखिए बारह तिया छत्तीस, बारह दूनी चौबीस और दो से दस कटेगा पाँच बार में, तो पाँच तिया पंद्रह सेंटीमीटर, तो यानी लंबाई आ गया देखिए, और चौड़ाई दो दशमलव चार सेंटीमीटर पहले से दिया हुआ था। तो अब हम क्या निकाल लेंगे, परिमाप। तो दूसरे आयत का परिमाप कितना हो जाएगा, तो परिमाप बराबर होता है दो गुने लंबाई, लंबाई जोड़ चौड़ाई, ठीक है। अब देखिए दो गुने लंबाई कितना आया, पंद्रह सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पे पंद्रह लिखेंगे। चौड़ाई कितना आया था, तो चौड़ाई देखिए दो दशमलव चार सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पे लिख देंगे दो दशमलव चार। कितना आ जाएगा आंसर देखिए दो गुने, अब ये दोनों को जोड़ेंगे पंद्रह प्लस दो दशमलव चार कितना आएगा, यानी सत्रह दशमलव चार। तो आप गुना कर देंगे चार दूनी आठ दशमलव, देखिए दशमलव आठ के पहले लगाएंगे, ठीक है, सात दूनी चौदह, हाथ मेरा एक दो एक, दो गुने एक दो, दो एक तीन, चौंतीस दशमलव आठ सेंटीमीटर, ठीक है। कितना आ गया, चौंतीस दशमलव आठ सेंटीमीटर। तो दूसरे आयत का परिमाप कितना आया, चौंतीस दशमलव आठ सेंटीमीटर, और पहले आयत का परिमाप कितना आया था, पच्चीस सेंटीमीटर। तो किसका ज़्यादा हुआ, दूसरे आयत का परिमाप। तो देखिए हम इसका आंसर में लिख देंगे, पूछ रहा है कि किस आयत का परिमाप अधिक है, तो हम लिखेंगे दूसरे आयत का परिमाप परिमाप अधिक है। ठीक है, दूसरे आयत का परिमाप अधिक है, तो यही लिख देना इसका आंसर में। तो इस तरह से हल कर लेंगे। पहले आयत का पहले हम परिमाप निकालेंगे, उसके बाद दूसरे आयत का परिमाप निकाल लेंगे, उसके बाद जिसका ज़्यादा रहेगा उसको हम लिख देंगे कि किसका ज़्यादा है।